नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। पिछले दिनों Ayodhya के सिद्धपीठ हनुमानगढ़ी में एक दर्दनाक घटना घटी और दूसरे दिन देश की सभी मीडिया में खबर हेडलाइन के साथ चले। खबर थी Mahant राम सहारे दास की चाकू मारकर हत्या। Mahant का शव उनके कमरे में पुलिस को मिला था। पुलिस इस हत्याकांड की जांच कर रही है, जिसमें अब चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। पुलिस की माने तो राम सहारे दास की हत्या उनके शिष्य ने ही की थी। फिर क्या था, Ayodhya का हनुमानगढ़ी देश में खबर बन गया और अब Ayodhya की इस हनुमानगढ़ी का खूनी इतिहास भी सामने आने लगा है। चलिए समझाते हैं क्या है पूरा मामला इस रिपोर्ट में। लेकिन रिपोर्ट पर हम बात करें उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको खबर अच्छी लग रही है तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बता दें कि जब से कोर्ट का फैसला राम मंदिर के पक्ष में आया तभी से Ayodhya देश ही नहीं विदेशों में सुर्खियां बना हुआ है। इसके साथ ही साथ लोग Ayodhya में क्या क्या है उसके बारे में जानकारी ले रहे हैं। ऐसे में Mahant की हत्या ने एक बार फिर मठ की सियासत को हवा दे दी है और इसका कारण है पैसा। पैसे को देखकर बड़े बड़ों की नीयत बदल जाती है तो साधुओं की क्या विसात। और इस बात का आप अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि पुलिस सूत्रों के अनुसार मृतक पुजारी के पास करीब एक करोड़ रुपए कैश था, जिस पर शिष्य की नजर थी। हत्या से पहले उसने सी सी टी वी भी बंद कर दिया था, जिससे वो पकड़ा नहीं जा सके। इससे आप अंदाजा लगाएं कि मठों के पास कितना पैसा है और क्यों चेले अपने गुरुओं की हत्या कर देते हैं। उत्तर भारत में ऐसी मान्यता है कि एक हजार साल पुरानी और देश की सबसे शक्तिशाली पीठ में से एक हनुमानगढ़ी पीठ है, जहां खुद विराजते हैं Hanuman Ji. वही Ayodhya के राजा हैं, उनसे शक्तिशाली कोई नहीं है। और हनुमानगढ़ी पीठ में वर्चस्व की लड़ाई दशकों से चली आ रही है। और रिकॉर्ड की माने तो Ayodhya में अड़तीस साल में बीस से ज्यादा साधु संतों और महंतों की हत्या हो चुकी है। और हत्या इसलिए की गई गद्दी, धन दौलत और संपत्ति पर कब्जा किया जा सके। Mahant राम बालक की अठारह सौ छियासी में हत्या हुई। उन्नीस सौ पचासी में Deenbandhu दास की हत्या हुई। Mahant बजरंग दास की हत्या उन्नीस सौ बयासी में हुई। Mahant हरिभजन दास की हत्या उन्नीस सौ छियासी में हुई। Mahant शंकर दास की हत्या उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई। उन्नीस सौ पंचानवे में Mahant रामाज्ञा की हत्या हुई। Pagla Baba की हत्या उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई। दो हज़ार सात में तीन संतों की हत्या हुई। Mahant सेवक दास की हत्या दो हज़ार पंद्रह में हुई। संत राम सहारे दास की हत्या दो हज़ार तेईस में हुई। तो इससे आपको समझ आ गया होगा कि हनुमानगढ़ी का काला सच क्या रहा है और क्यों इस तरीके की हत्याएं होती रही हैं। जानकारों की माने तो Ayodhya की प्रसिद्ध पीठ हनुमानगढ़ी का अपना संविधान है। यहाँ का पूरा कामकाज इसी संविधान के मुताबिक चलता है। पीठ का अपना अखाड़ा और पंचायत भी है। यह लोकतांत्रिक तरीके से फैसले लेता है। उसके बावजूद यहाँ गद्दी, अखाड़ा और वर्चस्व की लड़ाई दशकों से चलती आ रही है। यहाँ कद, पद और पैसे के लिए हत्याएं तक हो जाती हैं। गोली तब तक चली जब तक Mahant का सीना छलनी नहीं हुआ।
यूपी में महंतों के पास अकूत दौलत है और इस ऐशो आराम को लेकर महंतों के चेले और पैसे को लेकर राजनीति करने वाले लोग हत्या करवाते हैं या फिर करते हैं। हनुमानगढ़ी में हत्या का पहला मामला अस्सी के दशक में सामने आता है, जब यहाँ गद्दीशीन महंत Deenbandhu दास की हत्या कर दी जाती है। तीस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को महंत रामाज्ञा दास की हत्या कर दी जाती है। यह हत्या हनुमानगढ़ी के आश्रम में ही होती है। हमलावर एक सौ पचास राउंड से ज्यादा गोलियां चलाकर महंत का सीना छलनी कर देते हैं। यह हमला सुबह तीन बजे हुआ था। तब से अभी तक इसी तरीके के हमले यहां चले आ रहे हैं। ये सिलसिला लगातार जारी है। Ayodhya की संत परंपरा को जानने वालों की माने तो महंत रामाज्ञा दास काफी शरीफ आदमी थे। वे सिद्धांतों और पीठ की परंपराओं के प्रति अटूट विश्वास रखते थे, लेकिन Bihar के माफियाओं की मनमर्जी का विरोध उनको भारी पड़ा और माफियाओं ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। Pagla Baba की हत्या Shriprakash Shukla ने की। उन्नीस सौ सत्तानवे में हनुमानगढ़ी के महंत रामकृपाल दास उर्फ Pagla Baba की हत्या कर दी जाती है और जैसे ही हत्या की खबर लोगों तक पहुंचती है, दिल्ली से लेकर लखनऊ तक फैल जाता है। जानकारों की माने तो Pagla Baba को Ayodhya की गलियों में दौड़ाकर गोली मारी गई और इस हत्या में Shriprakash Shukla का हाथ था। Ayodhya के संत महंत ऑफ कैमरा बोलते हैं, लेकिन कैमरे के सामने नाम नहीं लेते। जागरण अमर उजाला की माने तो नाम नहीं छापने की शर्त पर लिखते हैं कि महंत रामकृपाल दास हनुमानगढ़ी में किसी से नहीं डरते थे, वो खुलेआम चैलेंज दे देते थे। हनुमानगढ़ी के निर्वाणी अनी अखाड़ा के श्री महंत पद के विवाद में ही उनकी हत्या कर दी गई। इस तरह हनुमानगढ़ी के महंत शंकर दास, महंत बजरंग दास और महंत हरिभजन दास की भी सरेआम हत्या कर दी गई। इन हत्याओं के बाद पुलिस और न्यायालय की कार्रवाई हुई, मुकदमे भी हुए और लोग जेल भी गए, पर हत्याओं का दौर नहीं थम सका। हनुमानगढ़ी के बावन बीघा परिसर में ही ठकुराइन मंदिर है। बात दो हज़ार सात की है। इस मंदिर में ग्राउंड फ्लोर से पुलिस ने जमीन खोदकर तीन संतों की लाश निकाली। गद्दी और वर्चस्व की लड़ाई में इन्हें भी मारकर गाड़ दिया गया। इनकी हत्या किसने और क्यों की, इसका खुलासा आज तक नहीं हो पाया। दसवीं सदी का मंदिर है हनुमानगढ़ी। हनुमानगढ़ी दसवीं सदी का मंदिर है। यहीं पर Hanuman टीला है जो आज हनुमानगढ़ी कहा जाता है। मंदिर तक पहुंचने के लिए भक्तों को छिहत्तर सीढ़ियां चढ़कर जाना पड़ता है। जानकारों की माने तो हनुमानगढ़ी किला तीन सौ साल पुराना है। हनुमानगढ़ी का अपना संविधान है और वो सत्ता उसी हिसाब से चलाती है। इससे समझा जा सकता है कि कैसे सत्ता, पैसे और रुतबे को लेकर लड़ाई होती है और क्यों हत्याएं होती हैं। महंत का चुनाव पंचायत के सदस्य करते हैं। हनुमानगढ़ी में महंत पद का चुनाव लोकतांत्रिक ढंग से किया जाता है। पीठ की पंचायत के सदस्य ही महंत चुनते हैं। उसके बावजूद पद प्रतिष्ठा की लड़ाई के प्रभाव में भरपूर इस्तेमाल इसका होता रहा है। डेढ़ साल पहले पीठ के सर्वोच्च पद गद्दीनशीन के चुनाव में पूरा हनुमानगढ़ी अखाड़ा दो खेमे में बढ़ गया। बात शासन प्रशासन तक पहुंची तो वरिष्ठ अधिकारियों की देखरेख में बमुश्किल इस पद के लिए चुनाव संपन्न हुआ।
इसमें Mahant प्रेमदास का चुनाव किया गया। ऐसे ही पीठ की चारों पट्टियों का चुनाव भी समय समय पर होता रहता है। हनुमानगढ़ी करोड़ों लोगों की आस्था का केंद्र है। मान्यता है कि यहाँ दर्शन के बिना रामलला का दर्शन अधूरा माना जाता है। वहीं मंदिर जिसे भगवान राम ने लंका से लौटने के बाद अपने प्रिय भक्त Hanuman को रहने के लिए दिया था, मान्यता है कि भगवान श्री राम ने साकेत गमन से पहले Hanuman Ji को इस किले पर रहकर Ayodhya की रक्षा का दायित्व सौंपा था। इस आदेश के बाद से Hanuman Ji यहाँ साक्षात विराजमान हैं। Hanuman Ji ही Ayodhya के राजा हैं और राजा की तरह ही उनकी सेवा होती है। इस बात का जिक्र अथर्ववेद में भी मिलता है। हनुमानगढ़ी में हर साल डेढ़ से दो करोड़ लोग दर्शन करते हैं। फिलहाल हनुमानगढ़ी के गद्दीनशीन Mahant प्रेमदास हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि Ayodhya के हनुमानगढ़ी की राजनीति क्या है और क्यों यहाँ पर हत्याएं की जाती हैं। और जानकारों का कहना है कि आगे भी ऐसा हो सकता है कि होता रहे, क्योंकि जब तक साधुओं के अंदर लालच रहेगा तब तक हत्याएं होती रहेंगी। फिलहाल ये स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं।